मणिपुर चक्र को सामान्य भाषा में हम नाभि चक्र भी कह सकते हैं। इसकी स्थिति नाभि से एक दो इंच ऊपर है, स्वाधिष्ठान की दो इंच चार इंच नीचे है। मणिपुर चक्र प्राणों का केंद्र है। जब हम धीमी गहरी सांस लेते हैं, जहाँ तक श्वास जाती है, पेट फूलता पिचकता है, उसे मणिपुर चक्र समझ लें। चक्रों की स्थिति ऐसा नहीं है कि बिल्कुल एनाटॉमिकल पोजीशन है। वास्तव में यह हमारे भौतिक काया के हिस्से नहीं है, बल्कि हमारे ऊर्जा शरीर के। सर्वसार उपनिषद का ऋषि जिसे कहता है प्राणमय कोश, एक एनर्जी बॉडी है, उसके हिस्से हैं। तो जब हम भौतिक शरीर के किसी अंग से एसोसिएट करते हैं तो उसको ऐसा समझना एक करस्पॉन्डिंग पॉइंट, लगभग, है ना, वो एग्जैक्ट नहीं है, लगभग वहाँ। और हर व्यक्ति के थोड़े-थोड़े भिन्न होते हैं। जैसे आज्ञा चक्र की अगर कोई व्यक्ति साधना करता है तो क्रमशः आज्ञा चक्र की स्थिति बदलने लगती है। तो साधक का आज्ञा चक्र अलग स्थिति में होता है, सामान्य व्यक्ति का अलग स्थिति में होता है। ठीक इसी प्रकार अन्य चक्र भी हैं। ये जो प्राणमय कोश है, इसको हम सूक्ष्म शरीर भी कह सकते हैं। ऐसा समझें एक इलेक्ट्रिकल बॉडी है और सात जो मुख्य चक्र हैं, वैसे तो चक्रों की गिनती और ज्यादा भी कही जा सकती है, लेकिन सात मुख्य चक्र हैं, वे कांटेक्ट फील्ड्स हैं, जहाँ से प्राणमय कोश हमारे इस अन्नमय कोश से यानी फिजिकल बॉडी से संपर्क करता है। वहाँ से एनर्जी ट्रांसफर होती है। आत्मा इस देह से वहाँ से जुड़ी हुई है। इस देह में जो जीवंतता का एहसास होता है वो उन्हीं संपर्क स्थलों से आ रही ऊर्जा है। इसलिए भौतिक शरीर में काट छांट करके अगर कोई डॉक्टर खोजबीन करेगा कि कहाँ है ये चक्र, तो कहीं भी ना मिलेंगे। वो तो संपर्क बिंदु थे, वो काट पीट करने में वह प्राणमय कोश तो चला गया, अब वो संपर्क केंद्र तो कहीं रहे नहीं। तो फिजिकल बॉडी में ये कहीं भी नहीं मिलेंगे। पश्चिम के एक बहुत प्रसिद्ध विचारक ने, दार्शनिक ने कही है एक बात कि कविता की परिभाषा, कविता वह है जिसे सुनकर रोंगटे खड़े हो जाएँ, रोमांच हो जाए। एक सुंदर पेंटिंग वही है जिसे देख के भीतर कुछ लहर आ जाए।
हमारा प्राण शरीर डोल जाए। संगीत वही है जिसे सुनकर हमारा प्राण शरीर झूमने लगे। निश्चित रूप से सौंदर्य का, संगीत का, सुगंध का, कविता का प्रभाव कहाँ पड़ता है? भौतिक काया में तो नहीं पड़ता, भीतर कुछ छू जाता है। भारत में सदा सदा से संतों के पास जाकर उनके दर्शन करने की, सत्संग में बैठने की बात कही जाती थी और इसकी बड़ी महिमा गाई गई। पश्चिम के लोगों को समझ में नहीं आया दर्शन का क्या मतलब। अरे किसी के पास गए हो तो कुछ सवाल पूछो, समझो, एनालिसिस करवाओ, अपनी समस्या रखो, समाधान की तलाश करो। दर्शन से क्या होगा? पूरब के देशों में एक अन्य चीज खोजी गई थी, सत्संग, दर्शन। गुरु के पास जाके शिष्य बैठता है, गुरु का प्राणमय शरीर बहुत ऊर्जावान है। यदि शिष्य ग्रहणशील भाव में बैठा है, कोई इंटेलेक्चुअल डिस्कशन का सवाल नहीं है, कोई प्रश्नोत्तर की बात नहीं है, निकट में बैठे बैठे ऊर्जा ट्रांसफर हो रही है। ऐसे समझो एक भोज चल रहा है, ऊर्जा का भोग, और हम भी उस प्राणमय ऊर्जा को ग्रहण कर रहे हैं, रिसीव कर रहे हैं। गुरु रेडिएट कर रहा है, उसके पास बहुत है, वह महाप्राण से जुड़ा हुआ है। योगियों ने एक बड़ा अद्भुत शब्द बनाया है, यह महाप्राण। प्राणायाम का अर्थ होता है प्राण ऊर्जा का विस्तार, फैलाव, एक्सपेंशन ऑफ वाइटल फोर्स। और जैसे विज्ञान ने अंतिम सत्य खोजा कि पदार्थ की खोजबीन करते करते उस जगह पहुँच गए जहाँ ऊर्जा ही ऊर्जा, विद्युत ऊर्जा मिली, ठीक ऐसे ही योग भी अंतस का विज्ञान है, वो कोई फिलॉसफी नहीं है, उसका किसी रिलीजन से, संप्रदाय से कुछ लेना देना नहीं है, वो तो एक शुद्ध विज्ञान है, चेतना का विज्ञान। तो योगियों ने खोजा कि जब हम अपने भीतर गए खोजते खोजते, वहाँ हमें मिली प्राण ऊर्जा। जब और गहराई में हमने खोजा तो हमने पाया कि हमारी प्राण ऊर्जा, जिसे हम समझते थे हमारी है, वास्तव में वह पूरे अस्तित्व की प्राण ऊर्जा से जुड़ी हुई है। आत्मा ही परमात्मा है। यह सारा जगत प्राणों की धड़कन है, जीवंत है।
हम भी उसी के एक हिस्से हैं। उसे एक नाम दिया उन्होंने, महाप्राण। ये अद्भुत नाम है परमात्मा के लिए। ईश्वर वगैरह में योगियों का रस नहीं है, महाप्राण में रस है, क्योंकि इससे साधना, सत्संग से, दर्शन से, गुरु के प्राणायाम से, संपूर्ण अस्तित्व के प्राणों से अपने आप को जुड़ा हुआ पाया। भगवान कृष्ण कहते हैं गीता में योग युक्त मरण की बात कि जब कोई व्यक्ति मरते समय अपनी प्राण ऊर्जा को तीसरे नेत्र पर, आज्ञा चक्र पर टिका लेता है, ओंकार श्रवण करता हुआ भक्ति भाव में डूबकर विदा होता है, तब उसकी परम गति हो जाती है, मोक्ष उपलब्ध हो जाता है। वह प्राणमय कोश कहाँ से विदा होता है इस पे निर्भर करता है आगे गति क्या होगी। और परम गति का मतलब होता है अब इसके बाद और कोई गति ना बची। यदि किसी अन्य चक्र से विदा हुए प्राण, तब बार-बार लौटना होगा, फिर फिर जन्म लेना होगा, गति होती रहेगी। लेकिन अगर ऊपर से गए, फिर बस गए तो गए, फिर लौटने की कोई जरूरत नहीं है, परम गति हो गई। भगवान कृष्ण गीता में यह भी कहते हैं कि कुछ मूढ़ साधु तपस्या करते हैं हठ पूर्वक, उनका हठ वास्तव में तमस है। तीन प्रकार के साधु होते हैं, तीन प्रकार की साधनाएँ होती हैं, उनके गुण के अनुसार सात्विक, राजसिक और तामसिक। सामान्यतः हठ शब्द का प्रयोग जो हमने सुना है वो है कोई व्यक्ति बहुत जिद्दी है, हठी है, आग्रहपूर्ण है, बड़ा अहंकार से भरा हुआ है। भगवान कृष्ण कहते हैं ऐसा हठ वास्तव में योग नहीं है, यह तो एक प्रकार की सेल्फ टार्चर, आत्म पीड़ा वाली हिंसा है। ऐसा व्यक्ति तामसी होता है। कुछ लोग राजसी होने की वजह से भी बहुत हठी हो जाते हैं। प्रतिष्ठा और इज्जत का सवाल है, कठिन काम करके दिखाएँगे जो अन्य दूसरे नहीं कर सकते। ये भी सात्विक नहीं है, इनकी तपस्या भी सात्विक नहीं है।
हम्म। हम्म।
सात्विक व्यक्ति अलग होता है। एक व्यक्ति इसलिए भूख हड़ताल कर रहा है, दूसरे पर प्रेशर डालना है, दूसरे को सताना है, उसको अपनी मर्जी के मुताबिक चलाना है, नहीं तो हम भूखे मर जाएँगे।
हम्म।
ये तमस है। एक व्यक्ति राजसी हो सकता है, वो अपने रिकॉर्ड बना रहा है कि दुनिया में सबसे ज्यादा भूखा रहा है, Guinness book of world record में आ जाएगा उसका नाम, भीड़ इकट्ठी कर रहा है यश और प्रतिष्ठा कमाने के लिए।
हम्म।
सात्विक व्यक्ति भी उपवास करेगा, लेकिन उस, उसका उपवास आनंद होगा, मजा आ रहा है, अहंकार का रस नहीं है। भीतर अपनी प्राण ऊर्जा का एहसास हो रहा है। उपवास करते करते एक समय ऐसा आता है, भौतिक काया और प्राणमय शरीर के संपर्क शिथिल होने लगते हैं, स्थूल शरीर से दूर अपने प्राणमय कोश में हम स्थित होने लगते हैं। एक ट्रांजिशनल फेज, महावीर की भाषा में उसका नाम है तप। तप यानी ऊर्जा शरीर का शुद्धिकरण का विज्ञान, भांति भांति इसके, इसको शुद्ध किया जा सकता है। तो वो ऊर्जा शरीर के अनुभव किस प्रकार हो, सच पूछो तो हठ योग वही है। तो स्पष्ट रूप से याद रखिएगा, हठी होने से, जिद्दी होने से, आग्रहपूर्ण होने से इसका कोई भी नाता नहीं है। वास्तव में संस्कृत शब्द हठ जो आया है वो हा और ठा का संक्षिप्त फॉर्म, शॉर्ट फॉर्म है। हम और ठम, इंगला और पिंगला नाड़ी को, जिन्हें गंगा यमुना भी कहते हैं, चंद्र नाड़ी सूर्य नाड़ी भी कहते हैं, बाएँ और दाएँ नाक से चलने वाली, इनके प्रतीक हैं हम और ठम। उसका संक्षिप्त रूप हठ। तो हठ योग की साधना वास्तव में प्राण की, श्वास की साधना है। आप सबने देखा होगा, श्वास हमारे मनोभावों से गहराई से जुड़ी होती है। जब हम क्रोधित होते हैं श्वास अलग ढंग से चलती है, जब शांत होते हैं अलग ढंग से चलती है। उदासी में, खिन्नता में अलग प्रकार की पैटर्न बनती है सांस की, खुशी में, प्रसन्नता में अलग प्रकार की पैटर्न बनती है। हर मनस्थिति एक विशेष प्रकार की श्वास की लय पैदा करती है। इसका उल्टा भी संभव है, यदि हम श्वास की लय को बदल लें तो हमारे भीतर की मनस्थिति और भाव स्थिति बदल जाएगी। हठ योगियों ने यही प्रयोग किए हैं। यदि हम धीरी और गहरी सांस लें, साथ में साक्षी भाव भी जोड़ दें। अब यहाँ से एक बड़ा अद्भुत टर्निंग पॉइंट आता है। सामान्यतः योगी जन प्राणायाम तो करते हैं भांति भांति के, रेचक, पूरक, अंतर्कुंभक, बहिर्कुंभक, सूक्ष्मांतरिक प्राणायाम, कई प्रकार के प्राणायाम पतंजलि ने कहे, कई प्रकार के श्वास की विधियाँ भगवान शिव ने दी।
अगर हमने उसमें होश नहीं जोड़ा, हम अपनी ही सांसों के दृष्टा ना हुए, तो याद रखना फिर वो अध्यात्म की प्रक्रिया नहीं हुई। हो सकता है स्वास्थ्यदायी हो, अच्छी बात है। अगर धीमी गहरी सांस लेने से या भस्त्रिका करने से कि कपालभाति करने से कि रेचक पूरक करने से कि कुंभक साधने से स्वास्थ्य मिलता हो, बहुत सुंदर। लेकिन अध्यात्म का लक्ष्य केवल वही तो नहीं है। स्वस्थ शरीर में साधना आराम से की जा सकती है। निश्चित रूप से यथासंभव हम स्वस्थ हो सकें बिना किसी औषधि के तो कहना ही क्या, लेकिन वह कोई परम लक्ष्य नहीं है। असली बात है सांसों के साक्षी हो जाना। अपनी आती जाती सांसों को देखते देखते एक बात स्पष्ट होने लगती है कि जैसे मैं सांस नहीं ले रहा हूं, सांस चल रही है, और वास्तविकता यही है, सांस चल रही है। जैसे हृदय धड़क रहा है, भोजन पच रहा है, नींद आती है, जागरण घटित होता है, रक्त परिवहन हो रहा है, जो भी महत्वपूर्ण है और विराट है वह अस्तित्व के हाथों में अपने आप हो रहा है, हम करने वाले नहीं। मैंने सुना है मुल्ला नसरुद्दीन से किसी ने पूछा कि आपकी उम्र काफी लंबी हो गई, आपकी लंबी उम्र का राज बताएं, हम भी लंबा जीना चाहते हैं, क्या करें कि जल्दी मौत ना आए। नसरुद्दीन का बड़ा सरल उपाय है, बस सांस लेते रहो। अगर तुम सांस लेते रहोगे मौत हो ही नहीं सकती। नसरुद्दीन मजाक कर रहा है, काश हम सांस ले रहे होते तब तो हम लेते ही जाते। यमदूत खड़े रहते, हम कहते खड़े रहो, हम सांस लेते जाएँगे, हम हृदय धड़काते जाएँगे, फिर तो मौत कभी ना हो सकेगी। नहीं, जो भी महत्वपूर्ण जीवन की घटनाएँ हैं हमारे वश में नहीं हैं, अपने आप हो रही हैं। काश हम इस चीज को इस प्रकार देख पाएं कि हमारे भीतर कोई एक रहस्यमयी चीज है जो सांस ले रही, हम चुपचाप इसका निरीक्षण कर रहे हैं, सारी बात बदल जाएगी। या ऐसा कह लो, अस्तित्व ही हम में सांस ले रहा है, ये वायुमंडल ही हम में सांस फूंक रहा है, ये शरीर माटी का पुतला और कोई अदृश्य रहस्यमयी शक्ति इसमें प्राण फूंक रही है।
जरा सा रुख परिवर्तन, नजरिया की बदलाहट, और पाएंगे बड़ा परिवर्तन हो गया। जब मैं कहता हूं मैं सांस ले रहा हूं तो मैं प्रधान हो जाता है, कर्ता भाव, अहंकार भाव। अगर हम इसको इस दृष्टि से देखें कि सांस चल रही है, हम नहीं जानते कौन चला रहा, कोई अज्ञात एक्स ऊर्जा, तब हम करता ना रहे, ईगो गायब हो गया। और तब हम पाते हैं सारे अस्तित्व के प्राणों के संग एक जोड़ निर्मित हो गया। उस जोड़ का नाम है योग। तो योग की घटना कैसे घटेगी? आती जाती श्वास के अवलोकन करता बन जाएं। मैं सांस नहीं ले रहा हूं, सांस चल रही है, मैं जान रहा हूं। धीरे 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 सारे जगत के प्राणों के संग संयुक्त हूं, इस बात का एहसास होने लगता है। महाप्राण का अनुभव होने लगता है। संत कबीर ने कहा है, ईश्वर को कहां ढूंढते हो, मुंह को कहां ढूंढे रे बंदे, मैं तो तेरे पास में। कहे कबीर सुनो भाई साधो, दो सांसों की सांस में। सांसों की सांस, प्राणों का प्राण। और कबीर कहते हैं वहां सुनो, गौर से सुनो, दो सांसों के बीच का जो अंतराल है, वहां महाप्राण का स्वर, ईश्वर का स्वर ओंकार नाद गूंज रहा है। सांसों की आवाज सुनते सुनते सूक्ष्म आवाज है, वह महासूक्ष्म ध्वनि पकड़ में आ जाती है। इस प्रकार सांसों के साक्षी बनने पर अस्तित्व के संगीत में हम डूब जाते हैं। सांस की विधि एक योग बन जाती है, उसका नाम ही हठ योग है।